Hi guys guys Jashan को जब मैं हेयर वॉश करवाती हूँ तो उस टाइम मैं उसके बालों पर ऑयलिंग करती हूँ, बट उसके कुछ दिन बाद, दो या तीन दिन बाद फिर से मैं उसके बालों पर थोड़ा सा ऑयल लगाती हूँ, अच्छी तरह से ऑयलिंग करती हूँ, क्योंकि उसके बालों में ना ऑयल बहुत ज़्यादा लगता है। तो वीक में दो या तीन बार मुझे उसके बालों पर ऑयलिंग करनी पड़ती है। तो उसे हेयर वॉश किए हुए दो से तीन दिन हो चुकी हैं, अब मैं दोबारा उसके बालों पर ऑयलिंग कर रही हूँ। मॉर्निंग में सुबह ही मैं जशन को अच्छी तरह से उसके टेंगल्स को रिमूव करके उसे जूड़ा कर देती हूँ। पूरा दिन वो जूड़ा करके ही रखता है, पूरा दिन उसके बाल कवर रहते हैं। तो सुबह सुबह मैं उसके जूड़ा कर देती हूँ, उसे पटका वेयर कर देती हूँ। रूटीन में जशन जूड़ा करके ही रखता है, जिस वजह से उसके बाल इतने ज़्यादा लॉन्ग स्ट्रॉन्ग एंड Healthy हैं, उसे हेयर फॉल की प्रॉब्लम नहीं है, जिसका कारण यही है कि पूरा वीक उसके बाल कवर रहते हैं। ऑयलिंग मैं हफ्ते में दो से तीन बार उसके बालों पर करती हूँ, जिससे कि उसे हेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ना तो उसे डेंड्रफ की प्रॉब्लम है, ना ही ईचिंग की, ना ही स्कैल्प इन्फेक्शन की कोई भी उसे प्रॉब्लम नहीं है। उसके बाल बिल्कुल Healthy हैं, दिन बर दिन उसके बालों की लेंथ और ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही है। तो सुबह इस तरह से सबसे पहले मैं उसके जूड़ा करती हूँ, उसके बाद ही जशन ब्रेकफास्ट करता है, लंच करता है। तो आप उसके बाल देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा Healthy बाल हैं, उसकी ब्रेड आप देख सकते हैं कि कितनी लॉन्ग स्ट्रॉन्ग Healthy ब्रेड है उसकी। अगर आप भी अपने बालों की अच्छी केयर करेंगे तो आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी। आजकल हर कोई हेयर फॉल से परेशान है, इसका कारण यही है कि हम अपने बालों की अच्छी केयर नहीं करते हैं, अपने बालों की प्रॉपर केयर नहीं करते हैं। अगर हम अपने बालों की अच्छी केयर करेंगे तो हमें हेयर फॉल बिल्कुल भी नहीं होगा, उल्टा हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा Healthy रहेंगे, लॉन्ग स्ट्रॉन्ग रहेंगे। तो गाइज़ अगर आप जशन की हेयर से रिलेटेड और भी अच्छी अच्छी वीडियोस देखना चाहते हैं तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिसमें आप जशन की हेयर से रिलेटेड काफ़ी अच्छी अच्छी हेल्पफुल वीडियोस देख सकते हैं। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक करना है। प्लीज़ गाइज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि आप वीडियो देखते हैं बट वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। होप गाइज़ आपने अभी तक वीडियो को लाइक कर दिया होगा। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी, तब तक के लिए thank you, bye.